प्रक्रण पर शनिवार को आए फैसले के बाशेत्र में शान्ती वा सोहाद कायम रखने के लिए बुनकर नगरी टांडा में रूट मार्च जलादिकारी राकिश कुमानमिष्ट पुलिस अधिक्षक फ्रेंद्र कुमानमिष्ट ने भारी पुलिस बल के साथ रूट मार्च कर लोगों को सुरक्षा का दिलाया भरोसा बराबफात की मौके पर टांडा कजबे में शान्ती वसोहाद को बहाल रखने के उद्धिश से गंगा जमुनी तहजीब की मिसाल पेश करने वाली बुनकर नगरी टांडा में मरकजी अंजुमन गुलामानी मुस्तफा द्वारा अन्य अंजुमनों से विचार विमर्श कर एतिहासिक जलू से मुहमदी ना निकालने के फैसले पर टांडा के कुछीबों को द्वारा काली पटी बांद कर गम प्रकट करना शुरू किये जाने के बाद प्रमुद्धानमिक संस्था दार सरया के मौलाना फयाज उद्दीन मदर्सा मंजरे हक के प्रबंदक हाजी अश्फाक अंसार वा मदर्सा कंजुल उलूम के प्रबंदक तुफेल अंसारी सहित मरकजी कमीटी के अधिक्ष आरिफ खान ने सहिक तुरूप से अपील की किया योद्या मामले में आया हुए फैसले को लेकर किसी तरह किती की डिपपनियादी ना करें वनाही काली पट्टी बांदे जिससे शेतर का माहौल खराम नहों पाए दुसरी तरह जिलादिकारी राके शकुमार मेश्र, पुलीस अधिक्षक विरेंदर कुमार मेश्र, आपल चसुआतर अधिकारी महिं पालस से है